दोस्तो बिग बोस ओडिटी के लाइफ फीड में हाली में घर के अंदर मनिशा रानी नेफ उक्रा इंसान के साथ एक ऐसा प्रेंग किया जिसे देखकर आप भी हंस पड़ेंगे दरसल दोस्तो आपको बता दे कि बीते विकेंड के वारे एपिसोड के बाद दोनों आपस में बातचित नहीं कर रहे थे जिसको लेकर फ्रेंस को ये चिंता हो गई थी कि कहीं इन दोनों की दोस्ती तूर तो नहीं गई लेकिन आपको बता दे कि अब ऐसा कुछ भी नहीं है दोनोंने क्लियर कर दिया है कि उनकी बीच में सब कुछ सही चल रहा है और लाइफ फीड के दुरान एक दूसरे के साथ दोनों जम कर मस्तियां करते हुए दिखाई दे रहे हैं हुआ कुछ यू था कि Manishah Rani bedroom area में बैटी हूई थी जेहीद के साथ में बात कर रही थी और कोई पहले से ही toilet में गुसा हुआ था Garden area के जो toilet वगण है उनको बंद किया हुआ है क्योंकि Garden area में setup चल रहा है और फुकरा इंसान ने कहा कि तू यहां क्या कर रही है मनिशा ने बताया कि मैं तो टोइलेट में जाने वाली हूँ लेकिन फुकरा इंसान ने कहा कि पहले मुझे जाने दे तू अगर चली गई तो अभी 45 मिनट तक बाहर नहीं आएगी क्योंकि तू वहाँ पर अपनी स्टेटरजी बनाती है बेटकर इस पर मनिशा रानी ने कहा कि तो छोटी संख्य जाएगा या बड़ी संख्या यानि कि सूसू करने जाएगा या कुछ और बड़ा कांट करने जा रहा है इस पर अभिशेग ने बताया कि वो बड़ी संख्या जा रहा है और इस दुरान दोस्तो अभिशेग इतना कहते हुए टोइलेट के अंदर गुस गे और अंदर से गेट बन्द कर लिया लेकिन यहाँ पर मनिशा रानी से कंट्रोल नहीं हुआ और दो मिनट होते ही वो जोर जोर से दर्वाजा पीटने लगी और अभिशेग को चिल्दा चिल्दा के कहने लगी कि जल्दी से गेट खोल दे वरना मेरी यहीं पर निकल जाएगी मैं गंदा कर दूँगी घर को और फुकरा इंसान भी अंदर से चिल्ला रहे थे कि तेरी जो मर्जी अब तू कर ले मैं तो पूरा भाई फ्रेश टंग से होकर ही निकलूँगा और इस दुरान वो लगतार बाहर से गेट पीड़ती रही लेकिन जब अभिशेक नहीं निकले तो उसने सोचा कि क्योंना अभिशेक के साथ प्रेंक किया जाए और मनिशा रानी यहां पर दर्वाजा के पीछे चुप गई और जैसे ही फुकरा इंसान दर्वाजा खौल कर बाहर निकले तो यहां पर मनिशा ने उनको डरा दिया और यह देखकर अभिशेक ने कहा कि तो पागले कि ऐसे को उन डुराता है और इतना कहते हुए उन्होंने वापस अंदर से गेट बंद कर लिया जिसके बाद दोस्तों मनिशा जोड़ जोड़ से दर्वाजा बीटने लगी और वही डायलोग मारने लगी कि निकल जा यार मेरे निकल जाएगी नहीं तो देख लेना हम तेरा पिछवारा तोड़ दिंगे कुल मिलाकर दोस्तों फिर से एक दूसरी के साथ दोनों काफी मस्ती करते हुए दिखाई दे रहे हैं और दोनों एक दूसरी के साथ हमें सब मस्ती करते हुए ये अच्छ लगते हैं इस तरीके से जब दूर बेढ़ते हैं तो फैंस काफी चिंतित हो जाते हैं आपको कैसा लगा मनिशा का यह प्रेंखा हमें कॉमेंट में जरूर बताएं, यदि आप भी मनिशा और फुकर इंसान की फ्रेंशिप की यानि की दोस्ती के फ्रेंशे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें